नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म पर एक बार पुनः स्वागत है। अजमेर से मैं शैलेंद्र सिंह रावत और इस समय जो आपके सामने जो क्लास लेकर आ रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है और आज हम आपके सामने भूगोल का पार्ट नंबर टू लेकर आ रहे हैं। चैप्टर नंबर हमारे सामने चल रहा है पहला चैप्टर, पहला चैप्टर चल रहा है और इसका आज हम दूसरा पार्ट लेकर आए। कल के वीडियो में हमने क्या समझाया आप सभी को, उसका मैं फटाफट से पांच मिनट में रिवाइज करा देता हूँ। साथियों, हम स्टेट ओपन की तैयारी करने वाले सभी स्टूडेंट बारहवीं बोर्ड के अंदर है इस समय, उन सभी के लिए भूगोल की क्लासें लगा रहे हैं। तो जो भी स्टूडेंट बारहवीं बोर्ड Geography सब्जेक्ट ले रखा है, हमारे यूट्यूब चैनल पर आज ही विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ये पार्ट रहने वाला आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें। अगर आप पहले बार यूट्यूब चैनल पर विजिट हैं तो मेरा आप सभी से निवेदन है कि फटाफट से चैनल को शेयर कर दीजिएगा, फटाफट से चैनल को शेयर कर दीजिएगा। साथियों, हम आपके सामने क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। जो स्टूडेंट आया है जल्दी से अपना नाम कमेंट कर दीजिएगा। बिल्कुल, तो हम आपके सामने क्लास लेकर आ रहे हैं। ये क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है। जो भी स्टूडेंट इस समय क्लास ले रहे हैं अपना नाम जरूर कमेंट करें। बिल्कुल अपना नाम जरूर कमेंट करें। जो भी स्टूडेंट इस समय क्लास ले रहे हैं अपना नाम जरूर कमेंट करें। बिल्कुल सभी स्टूडेंट से निवेदन है कि बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है और रेगुलर हम आपके सामने क्लास करवा रहे हैं। बिल्कुल, तो चलिए साथियों हम शुरू करते हैं क्लास को। बिल्कुल, यहाँ पर देखिए हमने कल क्या पढ़ा था उसके बारे में अपन डिफाइन कर देते हैं। पहले अपन कल क्या पढ़ चुके थे उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ, क्योंकि कुछ इस-, ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो कल की क्लास में नहीं थे तो वो आज समझ जाएंगे। सबसे पहले हमने पढ़ा था कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई है, वो मैंने आपको समझाया था कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई है। देखिए आप इसको कह सकते हैं कि सामान्य रूप से जो पृथ्वी के ग्रह, उपग्रह और सौर मंडल एवं तारों के समूह को हम ब्रह्मांड कहते हैं। यानी ब्रह्मांड किसे कहते हैं? सामान्य रूप से हम कह सकते हैं कि पृथ्वी कौमा ग्रह कौमा उपग्रह कौमा सौर मंडल एवं तारों का जो समूह है वो क्या कहलाता है, उसको हम ब्रह्मांड कहते हैं। क्या कहते हैं? उसको हम ब्रह्मांड कहते हैं। क्लियर हो गया। अब देखिएगा ब्रह्मांड का वैज्ञानिक अध्ययन, ब्रह्मांड का वैज्ञानिक अध्ययन जिस शाखा में किया जाता है उस शाखा को हम कॉस्मोलॉजी शाखा कहते हैं। कौन सी शाखा कहते हैं? उस शाखा को हम कॉस्मोलॉजी शाखा कहते हैं। क्लियर हो गया, आ गया सभी को समझ में? उसको हम कॉस्मोलॉजी शाखा कहते हैं। <laughs> देखिए भैया क्या नाम आपका, एक मिनट, हाँ सेजल सिंह राव, आपको मैं बता देता हूं कि पॉलिटी की जो क्लासें हैं उसको कुछ दिन के लिए विराम किया है, ज्यादा दिन नहीं, मंडे से वापस पॉलिटी की क्लासें आपकी रेगुलर उसी समय आएगी और उसके बाद भूगोल की क्लासें स्टार्ट होगी। तो काफी स्टूडेंट बार-बार मांग कर रहे थे कि सर Geography क्लास स्टार्ट किया जाए, हमने इसलिए स्टार्ट किया है। अब दोनों मंडे से दोनों क्लासें रेगुलर चलेगी, ध्यान रखना। तो कॉस्मोलॉजी यानी ब्रह्मांड विज्ञान का अध्ययन जिस शाखा में किया जाता है उस शाखा को हम कॉस्मोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉस्मोलॉजी। तो यहां मैंने आपको डिफाइन कर दिया, ये कल समझाया था।
कि ब्रह्मांड का वैज्ञानिक अध्ययन जिसमें किया जाता है, यानी जिस शाखा में किया जाता है, उस शाखा को हम कॉस्मोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? उस शाखा को हम कॉस्मोलॉजी कहते हैं। अब देखिए साथियों, यहां से एक क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो जानकारी आपको हो-, होना चाहिए कि ब्रह्मांड शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया और कब किया था। तो इस क्वेश्चन की जानकारी मैंने आपके सामने यहां लिखी। बात है 1730 की। कब की बात है? 1730 की बात है। और कौन थे? जर्मन दार्शनिक। कौन थे? जर्मन दार्शनिक। तो 1730 में जर्मन दार्शनिक, क्या नाम है उनका? नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। जर्मन दार्शनिक की बात कर रहे हैं, 1730 की बात कर रहे हैं। क्रिश्चियन वोल्फ ने, किसने? क्रिश्चियन वोल्फ ने सबसे पहले ब्रह्मांड शब्द की उत्पत्ति की थी। यानी ब्रह्मांड शब्द की जो उत्पत्ति के बारे में बताया था जर्मन के दार्शनिक क्रिश्चियन वोल्फ ने बताया था। और कब बताया था? 1730 में। अब देखिए यहां से भी ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि ब्रह्मांड का जो नियमित अध्ययन है वो किसने किया था। तो याद रखना मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट, ब्रह्मांड का जो नियमित अध्ययन किया था, हाँ जो भी स्टूडेंट इस समय क्लास ले रहे हैं अपना नाम जरूर कमेंट कर दीजिएगा। ब्रह्मांड का जो नियमित अध्ययन किया था कहाँ के शासकों ने किया था? यानी मिस्र के यूनानी विद्वानों ने, मिस्र के यूनानी विद्वानों ने ब्रह्मांड का नियमित अध्ययन किया था। और देखिए ब्रह्मांड का नियमित अध्ययन मिस्र के यूनानी कौन थे? खगोल शास्त्री या आप विद्वान भी कह सकते हैं। और उनका नाम क्या था? उनका नाम था क्लॉडियस टालमी। क्या नाम था? क्लॉडियस टालमी ने मिस्र का यूनानी खगोल शास्त्री थी, इसने सबसे पहले ब्रह्मांड का नियमित अध्ययन किया था। और कब की बात है? ये बात है भैया 140 ईसा पूर्व की। कब की बात है? 140 ईसा पूर्व की बात है, 140 ईसा पूर्व की बात है। और जब इसने ब्रह्मांड का उत्पत्ति का जो नियमित अध्ययन किया था तो उसका एक सिद्धांत सामने आ जाता है और उस सिद्धांत का जो नाम रखा गया था, उस सिद्धांत का नाम रखा गया था भूकेंद्रीय सिद्धांत। क्या नाम रखा गया था? भूकेंद्रीय सिद्धांत। अब देखिए मैं आपको एक चीज समझाता हूं, यहां इसने एक सिद्धांत दिया था और ये सिद्धांत क्या है? ये सिद्धांत दिया गया था भूकेंद्रीय सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत था? भूकेंद्रीय सिद्धांत। अच्छा बच्चों, अगर आपसे कोई पूछ ले कि भैया भूकेंद्रीय सिद्धांत क्या है, इसको आप कैसे डिफाइन करेंगे, तो देखिए मैंने आपके सामने ये ब्रह्मांड ड्रॉ कर दिया है और यहां मैंने एक सेंटर पॉइंट पे पृथ्वी को ले लिया। किसको ले लिया है? पृथ्वी को ले लिया। तो भूकेंद्रीय सिद्धांत में क्या बताया गया? भूकेंद्रीय सिद्धांत में बताया गया कि जो ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु है, जो ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु है उसको पृथ्वी को माना गया था। किसको माना गया था? पृथ्वी को माना गया था। तो ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु किसको माना गया था? पृथ्वी को माना गया था। यानी हम यहां लिख सकते हैं कि जो ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु है, ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु है वो किसको माना था? वो पृथ्वी को माना गया था। ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु किसको माना था? ब्रह्मांड का जो केंद्र बिंदु है पृथ्वी को माना गया था। और इसी सिद्धांत को दिया, नाम दिया गया था, वो नाम दिया गया था भूकेंद्रीय सिद्धांत। क्या नाम दिया गया था? भूकेंद्रीय सिद्धांत नाम दिया गया था।
क्लियर हो गया? आ गया सभी को समझ में? आ गया सभी को समझ में? आप मुझे बताइए, सभी स्टूडेंट को समझ में आ गया क्या कि भूकेंद्रीय सिद्धांत, देखिए भूकेंद्रीय सिद्धांत यानी ये हमारा पूरे ब्रह्मांड की बात कर रहे हैं और इस ब्रह्मांड का जो केंद्र बिंदु माना गया था, सेंटर पॉइंट जो लिया गया था वो पृथ्वी को लिया गया था। किसको लिया गया था? पृथ्वी को लिया गया था। देखिए यहां पर ब्रह्मांड का नियमित अध्ययन किसने किया था? मिस्र के यूनानी खगोल शास्त्री जिसका नाम है क्लॉडियस टॉलमी ने किया था। कब की बात है? 140 ईसा पूर्व की बात है। और इन्होंने अपने सिद्धांत में क्या दिया वो मैंने यहां लिख दिया है। भूकेंद्रीय सिद्धांत से पृथ्वी को संपूर्ण ब्रह्मांड का केंद्र माना गया था। भूकेंद्रीय सिद्धांत से पृथ्वी को संपूर्ण के भूकेंद्रीय सिद्धांत से पृथ्वी को संपूर्ण ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु माना गया था। तो यहां मैंने आपके सामने लिख दिया। अब एक अन्य केंद्रीय बिंदु सिद्धांत आता है, वो आता है सूर्य केंद्रीय सिद्धांत। क्या आता है? सूर्य केंद्रीय सिद्धांत। अच्छा बच्चों, सूर्य केंद्रीय सिद्धांत क्या होता है, इसको भी हम समझने की बात करते हैं। सूर्य केंद्रीय सिद्धांत का मतलब है कि जब मैंने ये ब्रह्मांड ले लिया, जब मैंने ये आपके सामने ब्रह्मांड ले लिया, क्या ले लिया मैंने आपके सामने? मैंने आपके सामने ब्रह्मांड ले लिया और इस ब्रह्मांड का जो केंद्र बिंदु माना था वो सूर्य को माना गया था। किसको माना गया था? सूर्य को माना गया था। यानी ब्रह्मांड का जो केंद्र बिंदु है वो किसको मान लिया गया था? वो सूर्य को मान लिया गया था। किसको मान लिया गया था? सूर्य को मान लिया गया था। और भाई इस सिद्धांत का नाम क्या रखा गया था? इस सिद्धांत का जो नाम रखा गया था वो रखा गया था सूर्य केंद्रीय सिद्धांत। क्या रखा गया था? सूर्य केंद्रीय सिद्धांत। क्या रखा गया था? सूर्य केंद्रीय सिद्धांत। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? आप मुझे बताइए मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट, क्लियर हुई बात या नहीं हुई? आ गया सभी को? हाँ, जल्दी से अपना नाम जरूर कमेंट कर देना। चलिए अब देखिए सूर्य केंद्रीय सिद्धांत क्या बताता है, यानी संपूर्ण ब्रह्मांड का सूर्य को केंद्र बिंदु माना गया, संपूर्ण ब्रह्मांड का केंद्र बिंदु माना गया। और किसने माना, और किसने माना भैया? यहां पोलैंड के खगोल विद्वान शास्त्री थे, यहाँ पोलैंड के खगोल विद्वान शास्त्री थे। और नाम क्या है भैया? नाम अगर आपसे पूछ ले तो याद रखना है निकोलस कॉपरनिकस। कौन थे भैया? निकोलस कॉपरनिकस ने। और निकोलस कॉपरनिकस ने क्या माना है? ब्रह्मांड का संपूर्ण जो केंद्रीय बिंदु माना है वो सूर्य को माना है। किसको माना है? सूर्य को माना है। क्लियर हो गया? चलिए अब हम बात करते हैं कि भूगोल एक प्राचीनतम भूविज्ञान है। सभी को पता भूगोल, भूगोल, गोल है कौन? ये धरा, ये धरती, ये पृथ्वी। तो हमने यहां बोला है भूगोल एक प्राचीनतम भूविज्ञान है। भूगोल क्या है मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट? भूगोल एक प्राचीनतम भूविज्ञान है। क्या है? भूविज्ञान है। अब देखिए इसकी नींव किसने रखी है? तो इसकी नींव यूनानी विद्वानों ने रखी। किसनों ने रखी थी? इसकी जो नींव रखी थी यूनानी विद्वानों ने रखी थी। क्लियर हुई बात या नहीं हुई? देखिए इसकी जो नींव रखी गई थी यूनानी विद्वानों के द्वारा रखी गई थी। भूगोल शब्द का पहला प्रयोग, भूगोल शब्द का पहला प्रयोग भैया बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भूगोल शब्द का पहला प्रयोग किसने किया मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट? भूगोल शब्द का जो पहला प्रयोग किया था इरेस्टोस्थेनिस ने किया था, और कब किया था मेरे प्यारे स्टूडेंट? तो यहां आपको ध्यान रखना है 300 ईसा पूर्व में। कब किया था? 300 ईसा पूर्व में भूगोल शब्द का प्रारंभिक प्रयोग किया गया था। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? जल्दी से मुझे बताइए, क्लियर हो गया? चलिए अब देखिए, हमने यहां Geography को दो भागों में डिवाइड किया है। जियो का मतलब हमने लिया है पृथ्वी से, और ग्राफी का मतलब होता है वर्णन करना। अरे भैया, हमें इस धरातल का वर्णन करना है, हमें इस पृथ्वी जगत का वर्णन करना है, और जिस शाखा में किया जाता है उसी को तो हम Geography कहते हैं। उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम Geography कहते हैं। तो भूगोल का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? भूगोल का शाब्दिक अर्थ होता है संपूर्ण पृथ्वी का धरातलीय वर्णन। भूगोल का शाब्दिक अर्थ होता है संपूर्ण पृथ्वी का धरातलीय वर्णन, यानी इस पूरी पृथ्वी का आपको धरातलीय वर्णन जिस शाखा में करने को देखने को मिलेगा, जिस शाखा में आप उसको करोगे उसे आप भूगोल कहोगे। क्या कहोगे? भूगोल कहोगे। चलिए, दैनिक जीवन में भूगोल का क्या महत्व है ये भी मैंने आपको कल समझाया था। मैंने आपको समझाया था कि दैनिक जीवन में भूगोल का क्या महत्व है। देखिए, अगर हम बात करते हैं प्राकृतिक तत्वों की, तो प्राकृतिक तत्वों में जो परिवर्तन हो रहा है वो धीरे धीरे हो रहा है। इसी प्रकार अगर हम सांस्कृतिक तत्वों को ले लें तो सांस्कृतिक तत्वों में जो परिवर्तन हो रहा है बहुत तेजी से हो रहा है, बहुत तेजी से हो रहा है। देखिए आपने देखा होगा रेगुलर भवनों का निर्माण हो रहा है, रेगुलर सड़कों का निर्माण हो रहा है, तो इनको हम सांस्कृतिक तत्वों में रखते हैं। जबकि प्राकृतिक तत्वों में किनको रखते हैं? पर्वतों को रखा, पहाड़ियों को रखा, झीलों को रखा और नदियों को रखा। तो यहां मैंने यही चीज आपके सामने डिफाइन की, डिफाइन की है कि पृथ्वी की सतह में जो परिवर्तन हो रहा है, पृथ्वी की सतह में जो परिवर्तन हो रहा है उसे हम प्राकृतिक परिवर्तन कहते हैं। और प्राकृतिक परिवर्तन कैसे होता है? प्राकृतिक जो परिवर्तन होता है वो धीरे धीरे होता है। कैसे होता है? प्राकृतिक परिवर्तन धीरे धीरे होता है। क्या होता है? नेमी जी आपका यूट्यूब चैनल में स्वागत है भैया, वीडियो को शेयर करें। बिल्कुल, तो प्राकृतिक तत्वों में जो परिवर्तन हो रहा है वो धीरे धीरे हो रहा है। अब प्राकृतिक तत्वों में किन को शामिल किया है? तो पर्वतों को शामिल किया है, पहाड़ियों को शामिल किया है, झीलों को शामिल किया है और किसको शामिल किया है? और नदियों को शामिल किया गया है। किसको शामिल किया गया है? नदियों को शामिल किया गया है। किसको शामिल किया गया है? नदियों को शामिल किया। क्लियर हो गया। अब देखिए, अगर हम बात करते हैं मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट सांस्कृतिक तत्वों की, कौन से तत्वों की बात करते हैं? सांस्कृतिक तत्वों की बात करते हैं। तो भैया सांस्कृतिक तत्व में किनको शामिल किया गया? मैंने अभी आपको समझाया था कि प्राकृतिक जो तत्व हैं उसमें पहाड़ियों को लिया गया है, उसमें झीलों को लिया गया है, उसमें नदियों को लिया गया है। तो इनमें जो परिवर्तन हो रहा है वो धीरे धीरे हो रहा है। वही सांस्कृतिक तत्वों में किनको शामिल किया है? तो आप देख सकते हैं भवनों को शामिल किया है, सड़कों को शामिल किया है और फसलों को शामिल किया है। और इनमें जो परिवर्तन हो रहा है, इनमें जो परिवर्तन हो रहा है वो तेजी से परिवर्तन हो रहा है। इनमें जो परिवर्तन हो रहा है वो कैसे हो रहा है? तेजी से परिवर्तन हो रहा है। इनमें जो परिवर्तन देखने को मिल रहा है मेरे प्यारे स्टूडेंट, तेजी से परिवर्तन देखने को मिल रहा है। क्लियर हो गया? अब देखिए हमने महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन आपके सामने लिखे थे, ये भी क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि क्योंकि भैया आप Geography पढ़ रहे हैं तो बेसिक नॉलेज तो आपको चाहिए, और बेसिक नॉलेज अगर आपके पास होगी तो अगर आप कंपिटेटिव, क्योंकि देखिए आप ट्वेल्थ क्लास में, अगले साल आप ग्रेजुएशन में स्ट्रीम में आ जाएंगे, आप तेरहवीं क्लास में जाएंगे, आप बीए फर्स्ट ईयर में जाएंगे, तो वहां पर आपको कंपटीशन की तैयारी करनी पड़ेगी। इसलिए आपको कुछ नॉलेज मैं आपके सामने दे रहा हूं। जैसे क्वेश्चन अगर आपसे कोई पूछ ले कि आधुनिक भूगोल का पिता किसको कहा जाता है, तो मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट ध्यान रखना है अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को आधुनिक भूगोल का पिता कहा जाता है। अगर कोई आपसे पूछ लेते, अगर कोई आपसे पूछ ले कि व्यवस्थित भूगोल का पिता किसको कहा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है एरेस्टोस्थनीज को व्यवस्थित भूगोल का पिता कहा जाता है। आपसे पूछ ले कि भौतिक सॉरी भूगोल का पिता किसको माना जाता है, मेरे प्यारे स्टूडेंट बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि भूगोल का पिता किसको कहा जाता है, तो हिकेटियस को कहा जाता है। मानव भूगोल का पिता किसको जाता है कहा जाता है, विडाल डी ला ब्लास को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? विडाल डी ला ब्लास को कहा जाता है। भौतिक भूगोल का पिता किसको कहा जाता है? पोलोडोनियस को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? तो भौतिक भूगोल का पिता किसको कहा जाता है? भौतिक भूगोल का पिता जो कहा जाता है पोलोडोनियस को कहा जाता है। आज हम इसका पार्ट नंबर टू पढ़ेंगे। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम इसका पार्ट नंबर टू पढ़ेंगे। ये तो मैंने अभी तक जो आपको पढ़ाया था वो कल की क्लास का रिवाइज कराया था, और आज हम पढ़ने वाले हैं मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट पार्ट नंबर टू। क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले पार्ट नंबर टू। तो जल्दी से बताइए सब स्टूडेंट आ चुके हैं? चलिए पार्ट नंबर टू को हम इस प्रकार डिफाइन करते हैं। कैसे डिफाइन करेंगे वो सारी चीज मैंने आपके सामने लिख दिया, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं आपको एक एक चीज समझा दूंगा, मैं आपको एक एक चीज समझा दूंगा। देखिए उमा शंकर शर्मा सर, आपने पॉलिटिकल साइंस की क्लास का तीसरा और चौथा Chapter नहीं कराया, बिल्कुल करवा देंगे, मंडे से वापस रेगुलर हो जाएगी, तो मंडे से हम आपको वापस पॉलिटिकल साइंस पढ़ा देंगे और Geography रेगुलर चलेगी। चलिए अब हम पढ़ते हैं सबसे पहले भूगोल का विकास कैसे हुआ। हम पढ़ते हैं भूगोल का विकास। देखिए भूगोल का विकास पढ़ने के लिए कुछ आपको अध्ययन करने पड़ेंगे और वो किस किस पार्ट में अध्ययन करने पड़ेंगे वो मैं आपको समझा देता हूं। सबसे पहले हम भूगोल का विकास अगर हम पढ़ेंगे तो आपको प्राचीन काल को जानना पड़ेगा। कौन से काल को जानना पड़ेगा? आपको प्राचीन काल को जानना पड़ेगा। तो यहां मैंने लिखा प्राचीन काल, हम प्राचीन काल का अध्ययन भी करेंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरा नंबर जो हम अध्ययन करेंगे वो करेंगे पूर्व आधुनिक काल। क्या पढ़ेंगे? पूर्व आधुनिक काल।
दूसरा नंबर हम पढ़ेंगे बच्चों पूर्व आधुनिक काल। कौन सा काल पढ़ेंगे? दूसरे नंबर पढ़ेंगे पूर्व आधुनिक काल। अगर तीसरे नंबर की बात करेंगे तो तीसरा नंबर पर हम पढ़ेंगे आधुनिक काल। कौन सा काल पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे आधुनिक काल। कौन सा काल पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे आधुनिक काल। और चौथे नंबर पे हम पढ़ेंगे नवीन काल। दिख रहा है? एक बार मैं नीचे लिख दूं, दिख रहा है सबको? चलिए चौथा नंबर है नवीन काल, नवीन काल। चलिए मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। देखिए सबसे पहले भूगोल का विकास कैसे हुआ, इसको हम जानने की कोशिश करते हैं। तो भूगोल का विकास मुख्य रूप से चार इन पार्ट के मद्देनजर जब आप पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले हम प्राचीन काल में पढ़ेंगे कि प्राचीन काल में भूगोल का विकास कैसे हुआ। उसके बाद हम पूर्व आधुनिक काल के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद आधुनिक काल के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम नवीन काल के बारे में पढ़ेंगे। अगर यह आपको ये चारों काल अगर समझ में आ जाएगा तो आप ये मान सकते हैं, आप ये मान सकते हैं कि आपको सब कुछ क्लियर समझ में आ जाएगा। आपको कहीं नहीं, आपको बार-बार इस वीडियो को देखना है। चलिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं प्राचीन काल की। किसके बारे में पढ़ते हैं? प्राचीन काल में। देखिए आपके सामने बिल्कुल स्पष्ट मैंने लिख दिया है, प्राचीन काल के आरंभिक प्रमाणों के अनुसार इस समय के जो विद्वान थे, आरंभिक प्रमाणों के अनुसार उस समय के जो विद्वान थे भूगोल का अध्ययन करने के लिए किसका उपयोग करते थे? तो इस समय के जो विद्वान थे भूगोल का अध्ययन करने के लिए या तो मानचित्र निर्माण पद्धति को अपनाया था। किसको अपनाया था? मानचित्र निर्माण पद्धति को अपनाया था, या फिर खगोल मापों का इस्तेमाल किया था। किसका इस्तेमाल किया था? खगोल मापों का इस्तेमाल किया था। तो आपको यहां यह ध्यान रखना है, आपको यहां पर यह ध्यान रखना है साथियों कि कैसे हम याद करेंगे कि आरंभिक प्रमाणों के अनुसार इस समय के जो विद्वान थे मानचित्रों निर्माण का प्रयोग करते थे। इसके अलावा खगोल मापों द्वारा पृथ्वी के भौतिक तथ्यों को समझते थे। इन दोनों के प्रयोग के द्वारा पृथ्वी के भौगोलिक तथ्यों को समझते थे। किसको समझते थे? पृथ्वी के भौगोलिक तथ्यों को समझते थे। पृथ्वी के भौगोलिक तथ्यों को समझने के लिए आरंभिक समय में विद्वानों ने मानचित्रों का उपयोग किया था या खगोल मापों का उपयोग किया था। क्लियर हो गया आगे सभी को। भूगोल के आरंभिक विज्ञान यानी भूगोल को खोजने में, भूगोल को और सामान्य अच्छा बनाने में कुछ विद्वानों के मैं आपके सामने नाम लिख रहा हूं, कुछ विद्वानों के मैं आपके सामने नाम ले रहा हूं। इनका बहुत बहुत योगदान हुआ था। जैसे इनमें से प्रमुख जो विद्वान थे वो कौन-कौन थे भैया, आपको ध्यान रखना है होमर, हेरोडोटस, थेल्स, अरस्तु और इरेस्टोस्थनीज को। आपको पता होगा कि जीव विज्ञान का जनक किसको माना जाता है, तो मेरे प्यारे स्टूडेंट आपको ध्यान होगा जीव विज्ञान का जनक किसको माना जाता है। जीव विज्ञान का जो जनक है वो अरस्तु को माना जाता है। सभी मेरे प्यारे स्टूडेंट को पता है या नहीं है कि जीव विज्ञान का जनक किसको माना जाता है? अरस्तु को माना जाता है। किसको माना जाता है? अरस्तु को माना जाता है। क्लियर हो गया।
अब देखिए हम पढ़ते हैं यहां पर पूर्व आधुनिक काल को। कौन से काल को पढ़ते हैं? हम पढ़ते हैं पूर्व आधुनिक काल को। तो यह काल पंद्रहवीं सदी में शुरू होता है। सबसे पहले यह काल कब शुरू हुआ था? ये जो काल शुरू हुआ था पंद्रहवीं सदी में शुरू हुआ था। यानी पूर्व आधुनिक काल की हम बात करते हैं तो मेरे प्यारे स्टूडेंट ये काल कब शुरू हुआ था? ये काल शुरू हुआ था पंद्रहवीं सदी में। कब शुरू हुआ था? पंद्रहवीं सदी में। और पंद्रहवीं सदी में शुरू होता है, कहां तक चलता है? अठारहवीं सदी तक चलता है। कहां तक चलता है? अठारहवीं सदी तक चलता है। यानी हम कह सकते हैं, स्पष्ट तौर पर हम कह सकते हैं कि पूर्व आधुनिक काल का जो टाइम पीरियड था पंद्रहवीं सदी से शुरू होकर कब तक चलता है? अठारहवीं सदी तक चलता है। पंद्रहवीं सदी से शुरू होकर अठारहवीं सदी तक चलता है पूर्व आधुनिक काल। ये काल आरंभिक भूगोलवेत्ताओं की खोज और अन्वेषणों द्वारा विश्व की भौतिक और सांस्कृतिक तथ्यों को समझने में मदद करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। सत्रहवीं सदी का प्रारंभिक काल नवीन भूगोल वैज्ञानिक का जनक भी माना जाता है। यह भी आप ध्यान रखना, सत्रहवीं सदी का जो प्रारंभिक काल था उस समय नवीन वैज्ञानिक भूगोल पद्धति के बारे में भी जानकारी हमें मिलती है। तो ये ध्यान रखना, सत्रहवीं सदी का प्रारंभिक काल नवीन वैज्ञानिक भूगोल की शुरुआत का गवाह माना जाता है। और इसके जो कुछ प्रमुख विद्वान थे, इस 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 दौरान कुछ प्रमुख जो विद्वान हुए थे वो कौन-कौन थे? तो मेरे प्यारे स्टूडेंट आपने नाम सुना होगा कोलंबस का, आपने नाम सुना होगा कोलंबस का। किसका नाम? कोलंबस का। आपने नाम सुना होगा वास्को डी गामा का। किसका नाम सुना होगा? आपने नाम सुना होगा वास्को डी गामा का। बिल्कुल आपने नाम सुना होगा वास्को डी गामा का। कोलंबस की हम बात करते हैं, वास्को डी गामा की बात करते हैं, रिटर की बात करते हैं, मैगलेन की बात करते हैं। तो रिटर, मैगलेन ये सारे जो थे वो पूर्व आधुनिक काल के भूगोल के अंदर आ जाते हैं। ये सारे इन सभी विद्वानों ने पूर्व आधुनिक काल के भूगोल को पढ़ने में, लिखने में और बहुत शानदार तरीके से समझाने में हमें मदद दी थी और इसलिए आज हम पुराने भूगोल को अच्छी तरह से समझ पाते हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं, उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास में आता आधुनिक काल। कौन सा काल आता है मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट? उसके बाद हमारे पास में आता है आधुनिक काल। चलिए लिख लीजिए आधुनिक काल के बारे में। आधुनिक काल के बारे में लिख लीजिए। रिटर और हम्बोल्ट का उल्लेख आधुनिक काल के रूप में माना जाता है। तो आधुनिक काल का जो संस्थापक माने गए थे, आधुनिक काल का जो संस्थापक माने गए थे, यानी आधुनिक काल में जो प्रमुख विद्वान थे, आधुनिक काल में प्रमुख विद्वान थे, वो कौन-कौन थे? तो अगर आपसे पूछ ले तो याद रखना मेरे प्यारे प्यारे साथियों, रिटर। कौन थे? रिटर। कौन थे? रिटर। और उनके साथ कौन थे? उनके साथ थे हम्बोल्ट। कौन थे? हम्बोल्ट। तो इन दो विद्वानों का नाम याद रखना, इन दोनों विद्वानों का श्रेय जाता है आधुनिक काल के भूगोल को समझाने में। इन दोनों विद्वानों का श्रेय जाता है आधुनिक काल के भूगोल को समझाने में। क्लियर हो गया? आ गया सभी को समझ में या नहीं आया? जल्दी से मुझे बताइए, आया सभी को समझ में या नहीं आया? सामान्य अगर हम 19वीं सदी की बात करते हैं, सामान्य हम 19वीं सदी के पहले की बात करते हैं, तो 19वीं सदी के पहले का, उन्नीसवीं, उन्नीसवीं सदी के पहले का काल, 19वीं सदी के पहले का काल, पहले का काल, 19वीं सदी के पहले का जो काल होता है उसको हम आधुनिक काल में शामिल करते हैं। उसको हम किस में शामिल करते हैं? आधुनिक काल में शामिल करते हैं। अगर हम बात करते हैं मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट नवीन काल की, तो दूसरे विश्व युद्ध के बाद भूगोल का विकास बहुत तेजी से हुआ। दूसरे विश्व के युद्ध के बाद भूगोल का विकास बहुत तेजी से हुआ। नवीन काल की बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद, दूसरे विश्व युद्ध के बाद, दूसरे विश्व युद्ध के बाद के बाद नवीन भूगोल का, नवीन भूगोल का विकास तेजी से हुआ। नवीन भूगोल का विकास तेजी से हुआ, विकास तेजी से हुआ। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपको ध्यान रखना है। पॉइंट नोट कर लो, पॉइंट नोट कर लो कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद भूगोल का विकास बहुत तेजी से हुआ। आपको पता होगा अमेरिकी और यूरोपीय भूगोलवेत्ताओं ने इस दौरान अधिकतम योगदान दिया था। तो नवीन काल में जो मैक्सिमम सपोर्ट किया था वो कौन-कौन थे, वो कौन-कौन थे? तो ध्यान रखना है अमेरिकी और यूरोप के वैज्ञानिक। अमेरिकी वे यूरोप के वैज्ञानिक थे, अमेरिकी वे यूरोप के विद्वान थे। इन्होंने नवीन काल को बहुत अच्छा समझाने का प्रयास किया, इन्होंने नवीन भूगोल को बहुत अच्छा समझाने का प्रयास किया। हार्टशान ने भूगोल को एक ऐसे विज्ञान के रूप में परिभाषित किया जो क्षेत्रीय विभिन्नताओं का अध्ययन करता है। वर्तमान भूगोलवेत्ताओं प्रादेशिक उपागम और क्रमबद्ध उपागम को विरोधाभासी की जगह पूरक पूरक उपागम के रूप में देखा गया था। तो ये हमने पढ़ा है, कौन कौन सा मैं एक बार रिवाइज करा देता हूं। हमने भूगोल के विकास को फटाफट से पढ़ा है और फटाफट से एक बार मैं रिवाइज भी करा देता हूं ताकि कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो लेट जुड़े हैं उनको भी पता चल जाएगा कि हमने क्या अध्ययन कर लिया है। देखिए मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट, मैंने भूगोल का विकास को यहाँ समझाने की कोशिश की। तो भूगोल के विकास को क्या क्या है आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बिल्कुल आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है। भूगोल का विकास मुख्य रूप से चार भागों के अनुसार हम मानते हैं। उसमें से पहला जो काल आता है वो आता प्राचीन काल, दूसरा जो काल आता है वो आता पूर्व आधुनिक काल, तीसरा जो काल आता है वो आता है हमारे पास में आधुनिक काल, और चौथा जो काल आता है वो हमारे पास में आता है नवीन काल। क्लियर हो गया? आ गया सभी स्टूडेंट को? उमेश शर्मा जी का कहना है, सॉरी उमा शंकर शर्मा जी कह रहे हैं, सर आपने पहले संडे को बोला था कि RSOS BOARD की जो सभी क्लासें मंडे से शुरू हो जाएगी। बिल्कुल हमने बोला था और मैं कह रहा हूं कि मंडे से आपके सामने स्टार्ट हो जाएगी। मंडे से सभी क्लासें स्टार्ट हम कर देंगे। पॉलिटी की जो क्लासें हैं कुछ दो दिन के लिए हमने उसको ब्रेक किया है, वापस हम मंडे से स्टार्ट कर देंगे। और ध्यान दीजिएगा पॉलिटी के बाहर जो क्लास आएगी वो Geography की आएगी। हम कोशिश कर रहे हैं बाकी क्लासें भी आपके लिए लगा दे ताकि सभी स्टूडेंट एक ही चैनल पर आ जाए और सभी स्टूडेंट यहाँ पर सारे क्लासें देखें। बिल्कुल इंग्लिश की भी, समाजशास्त्र, हिंदी, देखिए इंग्लिश की क्लास भी लग जाएगी, हिंदी क्लास भी लग जाएगी, समाजशास्त्र की क्लास थोड़ी लेट लगाएंगे हम, समाजशास्त्र की जो क्लास है वो थोड़ी हम लेट लगाएंगे, ठीक है। चलिए अब मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में समझा देता हूं। भूगोल का विकास, देखिए प्राचीन काल हम पढ़ेंगे, पूर्व आधुनिक काल को समझेंगे, आधुनिक काल को समझेंगे और उसके बाद हम नवीन काल को समझेंगे। तो प्राचीन काल का स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। आरंभिक प्रमाणों के अनुसार इस समय के विद्वान मानचित्र निर्माण और खगोलीय मापों द्वारा पृथ्वी के भौतिक तथ्यों को समझते थे। भूगोल में आरंभिक विद्वान देने का श्रेय यूनान को ही जाता है, जिसमें प्रमुख कौन-कौन थे? जिसमें प्रमुख थे होमर, हेरोडोटस, थेल्स, अरस्तु और इरेटोस्थनीज। क्लियर हो गया? आ गया सभी को समझ में? क्लियर हुआ या नहीं हुआ जल्दी से मुझे बताओ। चलिए अब हम बात करते हैं पूर्व आधुनिक काल की। तो पूर्व आधुनिक काल में क्या है, ये काल पंद्रहवीं सदी से शुरू होता है। कब शुरू होता है? ये जो काल है पंद्रहवीं सदी में शुरू होता है और कब खत्म होता है? अठारहवीं सदी में खत्म होता है। यानी पंद्रहवीं सदी में शुरू होता है और अठारहवीं सदी तक चलता है। इस काल को किस नाम से जाना गया? इस काल को पूर्व आधुनिक काल से जाना गया। ये काल आरंभिक भूगोलवेत्ताओं की खोजों और अन्वेषणों द्वारा विश्व की भौतिक व सांस्कृतिक प्रकृति के बारे में वहद ज्ञान प्रदान करता है। सत्रहवीं सदी का प्रारंभिक काल नवीन वैज्ञानिक भूगोल की शुरुआत का गवाह भी माना जाता है। तो सत्रहवीं सदी का जो प्रारंभिक काल था नवीन वैज्ञानिक भूगोल का गवाह भी माना जाता है, नवीन वैज्ञानिक भूगोल की खोजों का गवाह भी माना जाता है। Christopher Columbus, Vasco da Gama, Magellan और थॉमस कुक इस काल के प्रमुख अन्वेषणकर्ता थे। वारेनियस, कांट, हम्बोल्ट और रिटर इस काल के प्रमुख कौन थे? भूगोल वेत्ता थे। उसके बाद हमने पढ़ा है आधुनिक काल। तो आधुनिक काल की हम अगर बात करते हैं, रिटर और हम्बोल्ट का उल्लेख बहुत अधिक यहां पर हुआ था। यानी 19वीं सदी के जो पहले का काल था, 19वीं सदी का जो पहले का काल था उसको क्या नाम से जाना गया? उसको आधुनिक काल के नाम से जाना गया। क्लियर हो गया? आ गया सभी को समझ में? चलिए आगे लिखा गया है कि 19वीं सदी के पहले का जो काल है उसको आधुनिक काल के रूप में माना गया और इस दौरान रेटजेल प्रथम आधुनिक भूगोलवेत्ता थे जिसने चिरसम्मत भूगोलवेत्ताओं द्वारा स्थापित नींव पर आधुनिक भूगोल की संरचना का वर्णन किया। उसके बाद हमारे पास में आता नवीन काल। नवीन काल का मतलब है कि जब दूसरा विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद इस नवीन भूगोल की खोज के बारे में बहुत तेजी से प्रक्रिया शुरू हुई और इसमें जो प्रमुख वैज्ञानिकों ने जो मुख्य भूमिका निभाई और प्रमुख विद्वानों ने जो मुख्य भूमिका निभाई वो दो देश के थे, एक अमेरिका के और दूसरे यूरोप के। यानी यहाँ पर अमेरिकी और यूरोप के विद्वानों ने नवीन काल के भूगोल को खोजने में बहुत ही महत्वपूर्ण हमें जानकारी सामने दी थी। तो दूसरे विश्व युद्ध के बाद भूगोल का विकास बड़ी तीव्र गति से हुआ। हाडसन जैसे अमेरिकी और यूरोपीय भूगोलवेत्ताओं ने इस दौरान अधिकतम योगदान दिया। हाडसन ने भूगोल को एक ऐसे विज्ञान के रूप में परिभाषित किया परिभाषित किया जो क्षेत्रीय विभिन्नताओं का अध्ययन करता है। किसका अध्ययन करता है? क्षेत्रीय विभिन्नताओं का अध्ययन करता है। तो मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट, आज की क्लास आप सभी को समझ में आ गई। कल हम पढ़ेंगे भूगोल के क्षेत्र और भूगोल का क्रमबद्ध अध्ययन करेंगे। हम क्या करेंगे? भूगोल का क्रमबद्ध अध्ययन करेंगे और उसके बाद कल ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। परसों हमारे पास में दूसरा चैप्टर लेकर आएंगे। वीडियो अगर आप में पहले बार विजिट कर रहे हैं मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट, तो आपसे निवेदन है कि चैनल को दबाकर सब्सक्राइब करें और दबाकर इसको शेयर करें, क्योंकि जब तक ये चैनल ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट के पास नहीं पहुंचेगा तब तक मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट हमारे अंदर पढ़ाने का जोश नहीं आएगा। इसलिए अगर हमारे अंदर पढ़ाई का जोश लाना है तो आपको भैया दबाकर इसको शेयर करना होगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो बिल्कुल लाइक करें। आज के लिए बस इतना ही साथियों। जय हिंद, वंदे मातरम।